Welcome to English Hindi YouTube channel. English Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे अनुवाद का महत्व और अनुवाद के प्रकार। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि अनुवाद वास्तव में एक व्याख्या है। एक समय था जब अनुवाद को कोई साहित्यिक मान्यता प्राप्त नहीं थी। ज्यों-ज्यों ज्ञान विज्ञान का क्षेत्र विस्तृत होता गया, त्यों-त्यों विश्व दृष्टि का निर्माण होने लगा। आज के युग में अनुवाद को जितना महत्व मिल रहा है वह पहले कभी नहीं मिला, क्योंकि आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भाषा का परस्पर संपर्क पहले की तुलना में अत्यधिक है। अनुवाद आज के युग की अनिवार्य आवश्यकता बन चुका है। यह कार्य तलवार की धार पर चलने के समान कठिन है। अनुवादकों को चाहिए कि वे बाह्य और आभ्यंतर विघ्नों की परवाह न करते हुए स्वयं को ऐसा विशेष व्यक्ति समझें जिसके पास विशेष प्रतिभा है और जो न केवल अनुवाद रूपी चुनौतीपूर्ण कार्य को कर सकता है, बल्कि हर हालत में करके दिखा भी सकता है। बीसवीं सदी को अनुवाद का युग कहा गया है। इससे बहुभाषिकता की स्थिति उत्पन्न होती है और उसके संरक्षण की प्रक्रिया में अनुवाद कार्य का आश्रय लेना अनिवार्य हो जाता है। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न राष्ट्रों के बीच राजनीतिक, आर्थिक, वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी तथा साहित्यिक और सांस्कृतिक स्तर पर बढ़ते हुए आदान प्रदान के कारण अनुवाद कार्य की अनिवार्यता और महत्ता की नई चेतना प्रबल रूप से विकसित होती हुई दिखती है। अतः अनुवाद एक व्यापक तथा बहुधा अनिवार्य और तर्कसंगत स्थिति मानी जाती है। आइए जानते हैं अनुवाद के प्रकार। अनुवाद के कई प्रकार या भेद हो सकते हैं, किंतु इसे दो प्रमुख श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। नंबर एक, अनुवाद की प्रकृति के आधार पर और नंबर दो, अनुवाद की विषय वस्तु के आधार पर। अनुवाद के मुख्य प्रकार हैं शब्दानुवाद, काव्यानुवाद, नाटकानुवाद, व्याख्यानुवाद, सारानुवाद, अर्थानुवाद, भावानुवाद, छायानुवाद, निबंध, संस्मरण, रूपांतरण, आलोचना, विधिपरक, आत्मकथा, कार्यालयीन, वाणिज्य संबंधी, कथा साहित्यानुवाद, संचार माध्यम संबंधी, वैज्ञानिक एवं तकनीकी और मानविकी एवं समाजशास्त्रीय। अनुवाद और भी कई प्रकार का हो सकता है, जैसे कि मौखिक अनुवाद और लिखित अनुवाद, मनुष्य द्वारा किया गया अनुवाद और यंत्र द्वारा किया गया अनुवाद, एक दल द्वारा किया गया अनुवाद और एक व्यक्ति द्वारा किया गया अनुवाद आदि। आशा करते हैं कि आपको पता चल ही गया होगा कि अनुवाद के कितने प्रकार हो सकते हैं और आज के युग में इसका क्या महत्व है।